दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में भारी बारिश की चेतावनी, इन जिलों में वज्रपात को लेकर अलर्ट। बड़ी खबर में देखिए, बीजेपी का बड़ा फैसला, सीएम का चेहरा घोषित कर अगला विधानसभा चुनाव लड़ेगी, अमित शाह ने खुद थमी बिहार बीजेपी की कमान। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के गोपालगंज में बनेगा medical college, deputy CM Tejashwi Yadav ने की घोषणा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में बायोमेट्रिक सिस्टम से बनेगा छात्रों का अटेंडेंस। बड़ी खबर में देखिए, अमित शाह ने आरजेडी से तोड़वाया था गठबंधन, ललन सिंह बोले तेजस्वी को आईआरसीटीसी केस में फंसाने के लिए शाह ने रची थी साजिश। तो आखिर क्या है पूरी खबर आपको विस्तार से बताएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को प्यारा लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहली और बड़ी खबर से। चलिए पहली खबर में देखिए, पटना समस्तीपुर में वज्रपात के साथ झमाझम बारिश, मौसम हुआ सुहाना, सत्ताईस जिलों में भारी बारिश व ठनका का अलर्ट। जी हां, देश के अन्य हिस्सों में पिछले दो दिन झमाझम बारिश कराने वाले बादल अब बिहार पहुंच गए हैं। दरअसल मानसून ट्रफ के बिहार की ओर शिफ्ट होने की वजह से ठंडी हवाओं के साथ पटना सहित आसपास के जिलों में रिमझिम बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान करके कहा है कि अगले अड़तालीस घंटे में बिहार में भारी बारिश होने वाली है। मौसम विभाग ने अगले अड़तालीस घंटे में राज्य के सत्ताईस जिलों पर भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। इन जिलों में ठनका, तेज हवा और भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग की ओर से दिया गया है। लोगों से सुरक्षित रहने की अपील भी की गई है। अगले 48 घंटे में राजधानी पटना के अलावा वैशाली, नालंदा, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, जहानाबाद, सहरसा, बेगूसराय, दरभंगा, शिवहर, लखीसराय, मुंगेर, जमुई, सीतामढ़ी, मधुबनी, नवादा, गया, खगड़िया, शेखपुरा जिलों में भारी बारिश के साथ ठनका गिर सकता है। बड़ी खबर में देखिए, बीजेपी का बड़ा फैसला, सीएम का चेहरा घोषित कर अगला विधानसभा चुनाव लड़ेगी, अमित शाह ने खुद थमी बिहार बीजेपी की कमान। जी हां, बिहार में नीतीश से धोखा का ही बीजेपी ने बड़ा फैसला ले लिया है। बीजेपी ने तय कर लिया है कि वो अपने मुख्यमंत्री के दावेदार का नाम घोषित कर अगला विधानसभा चुनाव लड़ेगी। किशनगंज में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की मौजूदगी में चल रहे भाजपा के सियासी मंथन में ये बात साफ कर दी गई है। बड़ी बात यह है कि अमित शाह ने खुद बिहार में पार्टी के कामकाज की मॉनिटरिंग करने का जिम्मा ले लिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अब तकरीबन हर महीने बिहार का दौरा कर उसी तरह पार्टी के काम की निगरानी करेंगे जैसे उन्होंने 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में किया था। भाजपा नेताओं की बैठक में अमित शाह ने साफ कर दिया है कि अब नीतीश कुमार से बीजेपी की दोस्ती नामुमकिन है। आपको बता दें कि बीजेपी ने बिहार को लेकर जो सबसे बड़ा फैसला लिया है वो ये है कि पार्टी अब बिहार में सीएम पद का दावेदार घोषित करेगी। भाजपा के एक वरीय नेता ने बताया कि अमित शाह ने पार्टी के प्रमुख लोगों को बता दिया है कि अब बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव सिर्फ पीएम के नाम पर नहीं लड़ा जाएगा। बीजेपी आला कमान ने तय कर लिया है कि 2024 के लोकसभा चुनाव के तत्काल बाद बिहार में सीएम पद के दावेदार का नाम घोषित करेगी।
तो वहीं आगे देखिए, गोपालगंज से तेजस्वी ने अमित शाह पर हमला बोला, कहा पहले बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे। जी हाँ, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव शादी के बाद पहली बार अपने गांव गोपालगंज पहुंचे। इस दौरान तेजस्वी ने महागठबंधन सरकार की उपलब्धियां गिनाई। उन्होंने नौकरी पर बात करते हुए कहा कि बिहार में नई सरकार का गठन हुए दो महीने हुए हैं। इस दो माह में लोगों को नियुक्ति पत्र देने का काम शुरू हो गया है। तेजस्वी ने घोषणा करते हुए कहा कि स्वास्थ्य विभाग में अगले कुछ दिनों में डेढ़ लाख लोगों को नौकरी दी जाएगी। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर हमला बोलते हुए तेजस्वी यादव ने कहा कि देश के गृह मंत्री अमित शाह बिहार के पूर्णिया में आए थे, लेकिन यहां पर वे काम की बात नहीं बल्कि बेकार की बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अगर अमित शाह को बिहारियों की फिक्र है तो वे बिहार को विशेष राज्य का पैकेज देने की घोषणा करते। तेजस्वी यादव ने अमित शाह से पूछा कि पीएम मोदी ने पूर्णिया में बड़ी घोषणा की थी, उन घोषणाओं को क्या हुआ? बड़ी खबर में देखिए, अमित शाह ने बीजेपी नेताओं को दिया मिशन 2024 का मंत्र, कहा बिहार में चुनाव जीतना संभव नहीं। जी हां, सीमांचल दौरे पर आए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के बीजेपी नेताओं को लोकसभा चुनाव 2024 और विधानसभा चुनाव 2025 में जीत का मंत्र दिया है। शाह ने कहा कि बिहार में चुनाव जीतना संभव नहीं है, अगर बूथ स्तर पर काम करके संगठन को मजबूती दी जाए तो जीत निश्चित तौर पर मिलेगी। अमित शाह ने कहा कि बीजेपी ने 2024 बिहार के 40 में से 35 सीटों पर जीत का लक्ष्य रखा है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के गोपालगंज में बनेगा medical college, deputy CM Tejashwi Yadav ने की घोषणा। जी हां, गोपालगंज जिले में मेडिकल कॉलेज खोल दिए जाएंगे, इसकी घोषणा कल डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने की है। गोपालगंज में मॉडल हॉस्पिटल शिलान्यास कार्यक्रम के दौरान तेजस्वी यादव ने कहा कि 500 करोड़ की लागत से मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा, जिससे गोपालगंज में अधिक से अधिक लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं के लाभ मिलेगा। उन्होंने कहा कि इसको लेकर नीतीश सरकार प्रतिबद्ध है। तेजस्वी यादव ने थावे में मेडिकल कॉलेज बनाने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि 500 करोड़ की लागत से मेडिकल कॉलेज बनेगा। इसके साथ ही डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने कहा कि गोपालगंज के सदर अस्पताल को मॉडर्न हॉस्पिटल बनाया जाएगा, जिसका शिलान्यास कल उन्होंने किया। मॉडर्न हॉस्पिटल लगभग 33 करोड़ की लागत से बनाया जाएगा, जिसमें 100 बेड, 10 आईसीयू बेड होंगे। तेजस्वी यादव ने कहा कि दो साल के अंदर ये बनकर तैयार हो जाएगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में दसवीं पास के लिए निकली बम्पर भर्ती, बिना परीक्षा दिए मिलेगी नौकरी। जी हाँ, बिहार सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग में कार्यालय परिचारक के पदों पर भर्ती निकाली गई है। ये भर्ती विभाग के क्षेत्रीय कार्यालय के रिक्त पदों के लिए निकाली गई है। विभाग के कुल दो सौ अड़तीस पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। कुल पदों में निन्यानवे पद अनारक्षित है, तो वहीं चौबीस पद ईडब्ल्यूएस, चालीस पद ईबीसी, पैंसठ एससी और दो एसटी और पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए आठ पद आरक्षित है। इन पदों के लिए इच्छुक उम्मीदवार D S T dot Bihar dot government dot in पर जाकर इकतीस अक्टूबर 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करते वक्त उम्मीदवारों को आरक्षण का दावा करना होगा, अन्यथा अभ्यर्थियों को आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आरक्षण का लाभ बिहार के बाहर अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगा, सिर्फ बिहार राज्य के अभ्यर्थियों को ही मिलेगा।
बड़ी खबर में देखिए, संजय झा नीतीश कुमार के बारे में बोले, नीतीश के सत्रह साल के शासन में बिहार में कहीं भी एक दिन कर्फ्यू नहीं लगा। जी हाँ, जल संसाधन एवं जनसंपर्क मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि हमारे नेता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सबको साथ लेकर चलने वाले नेता है। पिछले सत्रह सालों से प्रदेश में लगातार शांति का माहौल बना हुआ है। एक दिन के लिए भी राज्य में कहीं भी कर्फ्यू नहीं लगा है। यह उनका ट्रैक रिकॉर्ड है। संजय झा शुक्रवार को जदयू प्रदेश कार्यालय में जन सुनवाई कार्यक्रम के बाद पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि महंगाई, गरीबी और बेरोजगारी एजेंडा नहीं बने, इससे लोगों का ध्यान भटकाने के लिए भाजपा नेताओं द्वारा भड़काऊ बयानबाजी हो रही है। बिहार में उन लोगों का प्रयास बेकार साबित होने वाला है। बड़ी खबर में देखिए, अमित शाह ने आरजेडी से तोड़वाया था गठबंधन। ललन सिंह बोले, तेजस्वी को आईआरसीटीसी केस में फंसाने के लिए शाह ने रची थी साजिश। जी हाँ, जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर गंभीर आरोप लगाए हैं। ललन सिंह ने कहा कि अमित शाह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ बड़ी साजिश की है। उन्होंने अमित शाह पर दो हज़ार सत्रह में आरजेडी के साथ जेडीयू के गठबंधन को तोड़वाने का आरोप लगाया है। ललन सिंह ने बड़ा खुलासा करते हुए कहा कि अमित शाह ने महागठबंधन को तोड़ने और तेजस्वी यादव को आईआरसीटीसी घोटाले में फंसाने की साजिश रची थी। महागठबंधन से अलग करने के लिए ही अमित शाह ने आईआरसीटीसी मामले को उछाला था। ललन सिंह के इस खुलासे के बाद एक बार फिर बिहार की सियासत गरमाने की संभावना है। ललन सिंह ने कहा कि अमित शाह ने नीतीश कुमार पर जो आरोप लगाए हैं वह सफेद झूठ है। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने बीजेपी के साथ धोखा नहीं किया, बल्कि अमित शाह ने नीतीश कुमार के खिलाफ षड्यंत्र रचने की कोशिश की है। साल 2017 में जब नीतीश कुमार महागठबंधन में थे तो महागठबंधन से उनको अलग करने के लिए अमित शाह ने आईआरसीटीसी का मामला उछाला। अमित शाह के षड्यंत्र के कारण नीतीश कुमार महागठबंधन के अलग हो गए, एक बड़ी भूल की थी। वहीं उन्होंने आगे कहा कि 2017 के बाद से 2022 तक आईआरसीटीसी मामले का कुछ नहीं हुआ, लेकिन 2022 में जब से फिर नीतीश कुमार महागठबंधन में चले गए तो सीबीआई की तरफ से समाचार पत्रों में तेजस्वी यादव की जमानत को रद्द करने का आवेदन दिया गया। आखिर क्या कारण है कि अमित शाह सीबीआई को पालतू तोता बनाकर रखना चाहते हैं? केंद्र सरकार के कारनामों के कारण ही आज देश में सीबीआई की विश्वसनीयता समाप्त हो चुकी है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में बायोमेट्रिक सिस्टम से बनेगा छात्रों का अटेंडेंस। जी हाँ, बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेजों में शिक्षक कर्मचारियों के साथ छात्रों की हाजिरी भी अब बायोमेट्रिक सिस्टम से बनेगी। इसकी निगरानी संस्थान के साथ निदेशालय के स्तर से भी की जाएगी। Department of science and technology ने एमआईटी सहित सभी इंजीनियरिंग कॉलेजों के प्राचार्य को पत्र भेजकर नए सत्र से पहले इसकी तैयारी पूरी कर लेने को कहा है। शिक्षण संस्थानों में शिक्षक कर्मचारियों के लिए बायोमेट्रिक अटेंडेंस सिस्टम पहले से लागू है। डीएसटी के निर्देश पर सभी पॉलिटेक्निक संस्थान में भी छात्रों की बायोमेट्रिक हाजिरी की तैयारी चल रही है। राजकीय पॉलिटेक्निक के प्राचार्य डॉक्टर के के सिंह ने बताया कि पहले भी बायोमेट्रिक हाजिरी बांधते थे, लेकिन रिकॉर्ड संस्थान के स्तर पर सुरक्षित रहता था। अब डीएसटी के स्तर पर निगरानी होगी। बच्चों की नियमित उपस्थिति बढ़ाने को लेकर सख्ती की गई है। साथ ही कॉलेज ऑनलाइन उपस्थिति के डाटा से किसी प्रकार का छेड़छाड़ नहीं कर पाएंगे। इससे सरकारी गाइडलाइन का पूरी तरह से पालन कर पाना संभव होगा। इंजीनियरिंग कॉलेजों और पॉलिटेक्निक में छात्रों की उपस्थिति का रिकॉर्ड संस्थान के स्तर पर ही सुरक्षित रहता था।
अब इस पर डीएसटी की नज़र रहेगी। पचहत्तर प्रतिशत से कम उपस्थिति होने पर छात्र परीक्षा से वंचित हो सकते हैं। बिहार में अब मोबाइल व ईमेल पर भेजे जाएंगे चरित्र प्रमाण पत्र। जी हाँ, बिहार में चरित्र प्रमाण पत्र बनाने में आने वाली परेशानी को दूर करने के बाद अब प्रमाण पत्र लेने के लिए भी दफ्तर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। राज्य सरकार ऐसी व्यवस्था करने जा रही कि आवेदक द्वारा दिए गए मोबाइल नंबर और ईमेल पर चरित्र प्रमाण पत्र भेज दिया जाएगा। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद की अध्यक्षता में पिछले दिनों विभाग की समीक्षात्मक बैठक हुई थी। इसमें चरित्र प्रमाण पत्र बनाने की पूरी व्यवस्था की समीक्षा की गई। अपर मुख्य सचिव ने आवेदक के निर्बंधित मोबाइल नंबर और ईमेल पर चरित्र प्रमाण पत्र भेजने की व्यवस्था करने का निर्देश दिया है। बड़ी खबर देखिए, दिवाली और छठ को लेकर दरभंगा जयनगर से चलेगी ट्रेन 17 अक्टूबर से 10 नवंबर तक। जी हाँ, दीपावली व छठ को लेकर ट्रेन की डिमांड को देखते हुए रेलवे ने दो पूजा स्पेशल ट्रेन चलाने की घोषणा की है। ये दोनों गाड़ियां दिल्ली के लिए अगले महीने से चलेगी। एक ट्रेन नई दिल्ली से दरभंगा के लिए 17 अक्टूबर से 10 नवंबर के बीच जहां चलेगी, वहीं दूसरी गाड़ी आनंद विहार टर्मिनल से जयनगर के बीच 18 अक्टूबर से 12 नवंबर के बीच चलाई जाएगी। हालांकि त्योहार के मौके पर घर लौटने वाले परदेशियों की भीड़ को देखते हुए ये दोनों गाड़ी काफी नहीं है, कारण दोनों ट्रेनों को सप्ताह में दो दिन चलाए जाने की योजना है। रेलवे की ओर से जारी सूचना के अनुसार train number zero one six seven zero special train सत्रह अक्टूबर से 10 नवंबर के बीच प्रत्येक सोमवार व गुरुवार को शाम साढ़े सात बजे में नई दिल्ली से ट्रेन के लिए खुलेगी। वहीं दरभंगा से ट्रेन संख्या zero one six six nine special train प्रत्येक मंगलवार और शुक्रवार को अठारह अक्टूबर से ग्यारह नवंबर के बीच परिचालित होगी। दरभंगा से शाम छह बजे खुलने वाली यह गाड़ी अगले दिन शाम चार बजकर चालीस मिनट में यात्रियों को नई दिल्ली पहुंचाएगी। इसी तरह आनंद विहार से train number zero one double six eight Puja special अठारह अक्टूबर से ग्यारह नवंबर के बीच प्रत्येक मंगलवार और शुक्रवार को पूर्वाह्न दस बजकर तीस बजे रवाना होगी। इसके विपरीत ट्रेन संख्या zero one double six seven Jaynagar Anand Vihar का परिचालन उन्नीस अक्टूबर से बारह नवंबर के बीच प्रत्येक बुधवार और शनिवार को होगा। जयनगर से अपराह्न तीन बजकर तीस मिनट बजे खुलने वाली यह ट्रेन अगले दिन शाम सात बजे यात्रियों को आनंद विहार टर्मिनल पहुंचाएगी। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।